हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के Chapter reproduction in animals का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं and that is cloning. Previous session में हमने बात करी थी मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस की और फ्रॉग्स में एंड सिल्क मॉथ में कैसे मेटामॉर्फोसिस होता है ये हमने सीख लिया है। वो पूरी कहानी थी अपने प्रीवियस सेशन की और आज के इस सेशन में हम अपने इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is cloning. So I hope आज के सेशन का टारगेट सभी बच्चों को है एकदम क्रिस्टल क्लियर। तो एक काम करते हैं, जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे cloning की। अब यहाँ पे क्या लिखा गया है कि cloning is the production of an exact copy of an animal. क्या बोला जा रहा है कि है क्या एग्जैक्टली cloning? तो इस प्रोसेस में, cloning की प्रोसेस में हम एनिमल की क्या बनाते हैं, एक एग्जैक्ट कॉपी बनाते हैं। अब आप बोलोगे कि मैम इसी चैप्टर में हमने प्रीवियस सेशंस में दो मेथड पढ़े हैं reproduction के, एक पढ़ा है एसेक्सुअल reproduction और एक पढ़ा है हमने सेक्सुअल reproduction. ठीक है, सेक्सुअल reproduction में हम बोलते हैं कि दोनों पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, मेल पेरेंट भी फीमेल पेरेंट भी। मेल पेरेंट की बॉडी से आता है मेल गैमेट, फीमेल पेरेंट की बॉडी से आता है फीमेल गैमेट, और दोनों ही मेल और फीमेल गैमेट्स का क्या होता है, फ्यूजन होता है, यानी कि फर्टिलाइजेशन होता है। इस फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बनता है, जाइगोट डेवलप होता है एम्ब्रियो में, और ये एम्ब्रियो आगे जाकर के डेवलप होता है किसमें, एक यंग एनिमल में। ठीक है, तो ये पूरी कहानी है किसकी, सेक्सुअल reproduction की। तो हम कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं कि सेक्सुअल reproduction में दोनों ही पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, मेल और फीमेल, और दोनों ही आ, मेल और फीमेल गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है, यानी कि मेल और फीमेल गैमेट्स का बाकायदा प्रॉपरली फ्यूजन होता है, फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है। सेक्सुअल reproduction हम बोलते हैं कि ह्यूमन बींग्स में भी होता है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी समझाया है कि कई बार you know लोग एक बच्चे को देख करके बोलते हैं कि ये बच्चा तो बिल्कुल अपने पापा पे गया है या ये बच्चा बिल्कुल अपनी मम्मा पे गया है। तो पापा या मम्मा पे जाने का मतलब ये नहीं है कि बच्चा जो है ना एकदम एग्जैक्ट कॉपी है अपने पापा की, कि ये रहा फादर और ये रहा उसका बच्चा और दोनों क्या है एक दूसरे की फोटो कॉपीज। ऐसा नहीं होता। पापा के ऊपर जाने का मतलब है या मम्मा जैसा दिखने का मतलब क्या है कि उस बच्चे के अंदर जो भी उसके फीचर्स है ना, तो मेजॉरिटी फीचर्स किससे मिलते जुलते हैं, पापा जैसे हैं। इसीलिए बोला गया है कि बच्चा किस पे गया है, पापा पे गया है। या मेजॉरिटी फीचर्स हम बोलते हैं कि मामा जैसे, इसलिए बोला जाता है कि ये बच्चा बिल्कुल अपनी मामा पे गया है, लेकिन एग्जैक्ट कॉपी नहीं होता है बच्चा। सवाल यह है कि सेक्सुअल reproduction में बच्चा तो बन रहा है, लेकिन ये जो बच्चा बन रहा है ये एग्जैक्ट कॉपी क्यों नहीं है? ये तो हमें समझ में आ गया ना कि एग्जैक्ट कॉपी नहीं होती है, लेकिन क्यों नहीं होती है एग्जैक्ट कॉपी? वो इसलिए नहीं होती है क्योंकि सेक्सुअल reproduction में गैमीट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। भाई सीधी सी बात है, जो मेल गैमीट है ठीक है, जो मेल गैमीट है और जो इसको मैं शॉर्ट में लिख देती हूँ एम जी, ठीक है, एम जी मतलब मेल गैमीट और एफ जी मतलब कि फीमेल गैमीट। तो जो मेल गैमीट है ये है क्या बेसिकली, ये भी तो एक सेल ही है, फीमेल गैमीट भी क्या है, एक सेल ही तो है। तो इस सेल में क्या होगा, इस सेल में हम बोलते हैं कि न्यूक्लियस होगा। न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, क्रोमोसोम्स होंगे। क्रोमोसोम्स किसके बने होते हैं, डीएनए और प्रोटीन्स के। डीएनए के ऊपर क्या होगा, जीन्स। जीन्स क्या होती हैं, यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस, यानी कि जीन्स ही एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में आती हैं। और ये जीन्स इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये जीन्स डिसाइड करती हैं कि बॉडी फीचर कैसा होने वाला है, कि आंखों का कलर तो होना है, आई कलर तो होना है, लेकिन वो आई कलर ब्लैक होगा या ब्लू होगा, ये कौन डिसाइड करेगा, जीन्स ही डिसाइड करती हैं। कि बालों का कोई ना कोई टेक्सचर तो होना है, कि कर्ली होंगे स्ट्रेट होंगे, लेकिन कर्ली है या स्ट्रेट है ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करते हैं जीन्स ही, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि मेल और फीमेल गैमेट्स दोनों क्या है, एक एक सेल ही तो है, ये भी एक सेल है, ये भी एक सेल है, इसके पास भी न्यूक्लियस है, इसके पास भी न्यूक्लियस है। इस न्यूक्लियस के अंदर हम बोलते हैं कि जीन्स होंगे, लेकिन वो जीन्स किसके होंगे, वो होंगे मेल पेरेंट के। किसके होंगे, मेल पेरेंट के, ठीक है। और ये जो फीमेल गैमेट है इसके अंदर जो न्यूक्लियस होगा, इस न्यूक्लियस के अंदर जो जीन्स होंगे वो जीन्स किसके होंगे, वो होंगे फीमेल पेरेंट के, ठीक है, फीमेल पेरेंट के होंगे। अब क्या हुआ कि दोनों ही गैमेट्स का क्या हुआ, फ्यूजन हुआ, फर्टिलाइजेशन हो गया और क्या बन गया, जाइगोट बन गया। जाइगोट हम बोलते हैं कि एक सेल ही तो होता है, सिंगल सेल है, और इसके अंदर भी क्या है, न्यूक्लियस है। अब इस न्यूक्लियस की खास बात क्या होती है, इस न्यूक्लियस की खास बात यह है कि इसमें जीन्स हैं, जैसे इसमें न्यूक्लियस है, इसमें न्यूक्लियस है, दोनों में ही क्या है, न्यूक्लियस में जीन्स हैं। इस जाइगोट में भी भाई जाइगोट क्या होता है, एक सिंगल सेल ही तो है जो कि मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन से बना है, तो इसलिए इसको हम फर्टिलाइज्ड एग भी कहते हैं। इस फर्टिलाइज्ड एग के अंदर भी क्या होगा, एक न्यूक्लियस होगा। लेकिन खास बात क्या होती है इस न्यूक्लियस की, कि इस न्यूक्लियस के अंदर जो जीन्स होंगे ना, वो कहाँ से आए हैं, वो आए हैं मेल पेरेंट से और वो आए हैं फीमेल पेरेंट से। तो मेल और फीमेल पेरेंट बॉडीज के जीन्स ही कहाँ आए हैं, इस जाइगोट के न्यूक्लियस में आए हैं। अब जीन्स भी हम बोलते हैं कि दो टाइप के होते हैं, एक डोमिनेंट होता है, एक हम बोलते हैं कि रेसेसिव होता है। जो डोमिनेंट वाला होगा वो ऊपर आकर के खुद को एक्सप्रेस कर लेगा, और जो रेसेसिव वाला होगा वो बेचारा दब के रह जाएगा, वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा। अब सपोज हम बोलते हैं कि जो मेल पेरेंट है, पापा की आंखों का जो कलर है वो सपोज कैसा है, ब्राउन है, आई कलर कैसा है, ब्राउन है, और मम्मा की आंखों का कलर कैसा है, सपोज ब्लैक है। तो ये ब्राउन और ब्लैक कलर की जो आंखों का जो की जो जीन्स हैं, ठीक है, ये दोनों ही जीन्स किस में आए, इस जाइगोट में आए, और जाइगोट ही आगे जाकर के एम्ब्रियो में डेवलप होगा। एम्ब्रियो से हम बोलते हैं कि एक नया बच्चा बन जाएगा। तो बच्चे में हम बोलते हैं कि दोनों ही टाइप के जो आई कलर हैं उन दोनों ही टाइप के जीन्स आए थे, यानी कि ब्लैक कलर की मतलब कि ब्लैक आई कलर का भी जीन आया था और ब्राउन आई कलर का भी जीन आया था। लेकिन हुआ क्या कि ये जो ब्लैक आई कलर का जो जीन है वो क्या था, डोमिनेंट था, तो वो जीन अपने आप को एक्सप्रेस कर देगा, जिसके कारण बच्चे की आंखों का कलर क्या हो जाएगा, ब्लैक हो जाएगा। इस चीज़ को ध्यान रखना कि जीन्स दोनों ही आए थे, ब्लैक आई कलर का जीन भी आया था, ब्राउन आई कलर का जीन भी आया था, क्योंकि यहाँ पे दोनों पेरेंट्स इन्वॉल्व है। लेकिन जो ब्लैक कलर की आई वाला जो जीन है, ठीक है, वो डोमिनेंट था, इसलिए बच्चे की आंखों का कलर क्या हो गया, ब्लैक हो गया। और ये जो ब्राउन आई कलर का जीन है वो हम बोलते हैं कि रेसेसिव है, वो बेचारा दब करके रह गया, वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाया, इसलिए बच्चे की आंखों का कलर क्या हो गया, ब्लैक हो गया। तो हमने बोल दिया कि बच्चे बच्चे की जो आंखें हैं वो किस पे गई हैं, मम्मा पे गई हैं। क्यों? क्योंकि मम्मा की आंखों का कलर ब्लैक है, तो बेबी भी की आंखों का भी कलर क्या हो गया, ब्लैक हो गया। ब्राउन भी हो सकता था, लेकिन वो हम बोलते हैं कि वो वाला जीन दब कर रह गया। तो जीन्स तो दोनों टाइप के आए थे, ब्राउन आई कलर का भी और ब्लैक आई कलर का भी, लेकिन एक्सप्रेस कौन सा हुआ, डोमिनेंट वाला। तो हमने बोल दिया कि बच्चे की आंखों का कलर कैसा है, मामा जैसा है, तो ये मम्मा पे ही गया है। ना सिर्फ ये वाला, मतलब ये बॉडी फीचर, बहुत सारे इस तरह के बॉडी फीचर्स कि हम बोलते हैं कि पापा की जो हाइट है वो लंबी है, मम्मा की हाइट कैसी है, छोटी है, तो हाइट के जीन्स दोनों कहाँ आए, बच्चे में आए। तो हमने बोला कि जो लंबी हाइट वाला जो जीन है उसने अपने आप को एक्सप्रेस कर दिया, तो बच्चे की हाइट लंबी हो गई, तो हमने बोला ये बच्चा तो पापा पे चला गया। क्यों? क्योंकि पापा की हाइट बड़ी थी, मम्मा की हाइट छोटी थी, बच्चा लंबा हो गया, इसका मतलब क्या, बच्चा गया है अपने पापा के ऊपर। आई बात समझ में? तो ये पापा के ऊपर जाना, ये मम्मा जैसा दिखना, ये क्या होता है, ये बेसिकली सेक्सुअल reproduction का ही एक रिजल्ट है, क्योंकि सेक्सुअल reproduction में ही दोनों पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। उन दोनों पेरेंट्स से हम बोलते हैं कि उनके रिस्पेक्टिव गैमीट्स आते हैं और उन गैमीट्स के अंदर क्या होते हैं, उनके रिस्पेक्टिव जीन्स होते हैं, और ये जीन्स ही आकर के डिसाइड करेंगे कि बच्चे के फीचर्स कैसे होने वाले हैं। ना सिर्फ ये, तो एक मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है, है ना, कि हमारी आंखें कैसी है, मम्मा जैसी, हमारे फेस कट कैसा है, पापा जैसा है। तो लेकिन इसके अलावा कई बार आपने देखा होगा कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि सेक्सुअल reproduction में हम बोलते हैं कि ये तो लोगों ने आकर के जज कर लिया कि हाँ ये मम्मा जैसे पापा जैसे दिखता है, लेकिन फोटो कॉपीज तो नहीं होते ना एक दूसरे की। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि जब सेक्सुअल reproduction होता है ना तो कुछ कुछ वेरिएशंस भी देखने को मिलते हैं। कई बार ऐसा होता है कि पापा के हम बोलते हैं कि जो सपोज बालों का जो टेक्सचर है वो कैसा है, स्ट्रेट है, ठीक है, और मम्मी की बालों का जो टेक्सचर है वो भी कैसा है, स्ट्रेट है, लेकिन जो बच्चा पैदा हुआ है उसके बाल कैसे हो गए, कर्ली हो गए। क्यों कर्ली हो गए? क्योंकि वेरिएशंस हो गए, वेरिएशंस हुए हैं जिसके कारण कुछ अलग ही कैरेक्टर सामने आया है इस बॉडी फीचर का। समझ में आई बात? और ये वेरिएशंस कहाँ पॉसिबल है? सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल reproduction में ही पॉसिबल है, ठीक है। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि सेक्सुअल reproduction में एग्जैक्ट कॉपीज प्रोड्यूस नहीं होती हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं एसेक्सुअल reproduction की, तो एसेक्सुअल reproduction में एज सच कोई केस नहीं होता। क्यों नहीं होता? एक ही तो पेरेंट इन्वॉल्व होता है उसमें, और उसमें हम बोलते हैं कि गैमेट्स का कोई फ्यूजन ही नहीं होता। तो अलग-अलग जीन्स आने का मतलब एक ही कैरेक्टर के अलग-अलग जीन्स आने का कोई मतलब ही नहीं रहता। अलग-अलग जीन्स कैसे आते हैं? जब दोनों पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं और उन दोनों पेरेंट्स से उनके रिस्पेक्टिव गैमेट्स आते हैं। लेकिन एसेक्सुअल में तो हम बोल रहे हैं कि केवल एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है और कोई गैमेट्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, कोई गैमेट्स का फ्यूजन नहीं होता, यानी कि जो सिंगल पेरेंट है ना उसी की बॉडी से बच्चा बन करके रेडी हो जाता है। तो उस सिंगल पेरेंट के अंदर जो भी उसके जीन्स होंगे ना वो सभी के सभी जीन्स कहाँ आ जाएंगे? उसके बच्चे में आ जाएंगे। तो जो बच्चा होगा वो तो देखेगा ही ना एग्जैक्ट कॉपी अपने पेरेंट की। आई बात आपको समझ में? तो I hope इतना सबको समझ में आया होगा कि कैसे एसेक्सुअल reproduction में एग्जैक्ट कॉपीज बनती हैं Animals की, और सेक्सुअल reproduction में क्योंकि हम बोलते हैं कि सेम कैरेक्टर के लिए अलग-अलग जीन्स आते हैं, है ना, ब्लैक कलर भी आता है, ब्राउन कलर भी आता है, आई कलर जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। फिर इसके बाद में तो जो डोमिनेंट वाला होगा जीन वो अपने आप को एक्सप्रेस कर लेगा, जो नहीं कर सकता अपने आप को एक्सप्रेस वो बेचारा दब के रह जाएगा। इसके अलावा सेक्सुअल reproduction में हम बोलते हैं कि वेरिएशंस भी होते हैं, तो कुछ फीचर्स बच्चे में ऐसे भी डेवलप हो जाते हैं जो कि मम्मी पापा दोनों में ही नहीं होते। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि मम्मी पापा दोनों के ही बाल कैसे थे, स्ट्रेट थे, लेकिन बच्चा जो पैदा हुआ उसके कर्ली हो गए, तो एक अलग ही नई चीज़ सामने निकल करके आई है। तो हम बोल रहे थे कि बच्चे का फेस कट बिल्कुल अपने पापा जैसा है, आंखें बिल्कुल पापा जैसी हैं, हाइट भी बिल्कुल पापा जैसी है, लेकिन बालों का टेक्सचर कैसा हो गया, कर्ली हो गया, जो कि पापा जैसा था ही नहीं। तो इसीलिए मैंने बोला कि एग्जैक्ट कॉपीज फोटो कॉपीज नहीं होने वाली, कुछ ना कुछ तो डिफरेंसेस रहेंगे ही रहेंगे। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि cloning की प्रोसेस में भी एनिमल की एक एग्जैक्ट कॉपी बनती है, और एग्जैक्ट कॉपी तभी बनेगी जब क्या होगा, एसेक्सुअल reproduction होगा। तो cloning में हम बोलते हैं क्या करते हैं, बड़े Animals में एसेक्सुअल reproduction करवाते हैं। प्रीवियस सेशंस में जब हमने एसेक्सुअल reproduction पढ़ा था तो वहाँ पे हमने हाइड्रा देखा था, अमीबा देखा था। ये तो सिंपल ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, अमीबा तो बेचारा हमारा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, हाइड्रा मल्टीसेलुलर है, लेकिन फिर भी कैसा है, सिंपल ऑर्गेनिज्म ही है। तो अभी तक हमने एसेक्सुअल reproduction सिंपल ऑर्गेनिजम्स में देखा है, लेकिन आज के इस सेशन में हम बड़े Animals में एसेक्सुअल reproduction देखेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से बड़े Animals से जो उनके यंग वंस निकल के आते हैं वो एकदम एग्जैक्ट कॉपीज होते हैं। ठीक है, चलो, तो any two animals which contain exactly the same genes are called genetically identical. Identical का मतलब क्या होता है, मिलता जुलता, एक जैसा। जेनेटिकली आइडेंटिकल मतलब क्या कि हमारे वो दो Animals जिनके पास सेम जीन्स हैं, है ना, एग्जैक्टली एक जैसे जीन्स हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, आइडेंटिकली या जेनेटिकली आइडेंटिकल Animals. और ऑब्वियस सी बात है, ये कहाँ आपको देखने को मिलेगा, एसेक्सुअल reproduction में मिलेगा, है ना, कि जो सिंगल पेरेंट है उसकी बॉडी में जो भी जीन्स थे और वो सभी के सभी जीन्स कहाँ आ गए हैं, उसके बच्चे में आ गए हैं। तो उस बच्चे के पास भी कौन से वाले जीन्स आए हैं जो कि उसके पेरेंट में थे। तो दोनों ही Animals कैसे हो गए, जेनेटिकली आइडेंटिकल हो गए कि नहीं हो गए, क्योंकि दोनों के अंदर सेम जीन्स हैं। An animal which is genetically identical to its parent is called clone. और वो वाला एनिमल जो कि अपने पेरेंट से जेनेटिकली आइडेंटिकल होता है उसे हम क्या बोलते हैं, क्लोन बोलते हैं। तो क्लोन क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है, एकदम एग्जैक्ट कॉपी होगा अपने पेरेंट की। Next point, the cloning of a large animal was successfully done for the first time by I M, इसको आप लोग ठीक कर लेना, विलमट, ठीक है ना, ये ओ नहीं ये यू होगा, I N Wilmut. तो I N Wilmut ने सबसे पहले हम बोलते हैं कि लार्ज एनिमल पर cloning को सक्सेसफुली परफॉर्म किया था। वो भी शामिल थे और हम बोलते हैं कि उनके कलीग्स भी शामिल थे। और ये कहाँ हुआ था, एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में हुआ था। They cloned a sheep named Dolly. आज हमको डॉली के ऊपर ही बात करनी है, ठीक है। uh, उन्होंने क्या करा था, एक शीप को क्लोन किया था और उसका जो मतलब cloning से जो निकल करके आई थी शीप, उसको उन्होंने क्या नाम दिया था, डॉली नाम दिया था। From its parent sheep called Finn Dorset sheep, a female sheep, ठीक है। इसके बाद में हम बोलते हैं कि जो डॉली की जो मम्मा थी, डॉली की मम्मा कौन थी, फिन डॉर्सेट शीप, ये एक फीमेल शीप थी, ठीक है। Dolly the cloned sheep was born on fifth July 1996। कब पैदा हुई थी डॉली? तो 5 जुलाई 1996 में। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि अभी तक हमने एसेक्सुअल reproduction सिंपल ऑर्गेनिजम्स में ही देखा था, लेकिन अब हम बात कर रहे हैं कि सेक्सुअल एसेक्सुअल reproduction जो है ना परफॉर्म किया गया है कि इसमें बड़े Animals में। बड़े Animals में हम बोलते हैं कि यूजुअली सेक्सुअल reproduction ही होता है, लेकिन अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, एक ऐसी प्रोसेस जहाँ पे नेचर uh, के अगेंस्ट जाकर के, नेचर के अगेंस्ट जाकर के हमने मतलब कि साइंटिस्ट ने क्या करा था, uh, बड़े एनिमल में एसेक्सुअल reproduction की प्रोसेस परफॉर्म करवाई थी। और कहाँ हुआ था, एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में ये परफॉर्म किया गया था। और जो क्लोन्ड शीप निकल करके आई थी आ, उसको हमने नाम दिया था क्या, डॉली, और उसकी ममा का नाम क्या था, फिन डॉर्सेट शीप। कब हुई थी पैदा, 5 जुलाई 1996 को। Dolly sheep was the first mammal to be cloned, और डॉली शीप हम बोलते हैं कि फर्स्ट मैमल थी जिसको कि क्लोन किया गया था। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the cloning of animals is a special kind of asexual reproduction method. जैसे कि मैंने आपको बताया कि भाई एग्जैक्ट कॉपी बनवानी है ना अपने पेरेंट की, तो बिना एसेक्सुअल reproduction के तो वो होने से रहा। The cloning in animals is done by the transfer of nucleus of a cell. अब बेसिकली हम cloning की प्रोसेस को पढ़ते हैं कि एग्जैक्टली इस प्रोसेस की you know technique क्या है। तो the nucleus of a normal body cell of the animal which we use which we wish to clone is transferred into an empty egg cell whose nucleus has been removed. तो जिस एनिमल को हम क्लोन करना चाहते हैं उस एनिमल का हम बोलते हैं कि एक नॉर्मल बॉडी सेल हम ले लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारी बॉडी में तो कई तरह के सेल्स होते हैं ना, और वो सेल्स कैसे होते हैं, स्पेशलाइज्ड होते हैं कि कुछ सेल्स हो गए जो कि हार्ट को बनाएंगे और ब्लड, हम बोलते हैं कि हार्ट की पंपिंग करवाएंगे, जिनको हम कार्डियक सेल्स बोलते हैं। कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जो कि हमारे लंग्स को बनाते हैं, हमारे पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम को बनाते हैं, तो उनका काम क्या होगा, रेस्पिरेशन परफॉर्म करना, है ना। सिमिलरली मैंने आपको बताया था कि देर आर सर्टेन सेल्स जो कि स्पेशलाइज्ड होते हैं for the process of reproduction, है ना, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, बेसिकली जर्म सेल्स कहते हैं। और यही जर्म सेल्स क्या करते हैं, यही जर्म सेल्स हम बोलते हैं कि मेल और फीमेल गैमेट्स का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पे बोला गया है कि जिस एनिमल को आपको क्लोन करवाना है ना, उसका एक नॉर्मल बॉडी सेल आपको चूज करना है। नॉर्मल बॉडी सेल मतलब क्या, जर्म सेल नहीं, वो वाले सेल नहीं जो कर कि, जो कि मेल और फीमेल गैमेट बना रहे हैं। नॉर्मल बॉडी सेल यानी कि जर्म सेल को छोड़ करके बाकी के जो सेल्स होते हैं ना हमारी बॉडी के, उन्हें हम कहते हैं नॉर्मल बॉडी सेल्स। तो जिस भी एनिमल का आपको क्लोन बनवाना है उस एनिमल का आप क्या करते हो, नॉर्मल बॉडी सेल उठाते हो। फिर इसके बाद में आ, अच्छा, आपने उसका सेल बेसिकली क्या करा है, उठा लिया है। अब इस सेल का जो न्यूक्लियस है वो आप सेपरेट करते हो, यानी कि सेल अलग हो गया नॉर्मल बॉडी सेल का, और हम बोलते हैं कि न्यूक्लियस वाला पार्ट अलग हो गया, ठीक है। नाउ द न्यूक्लियस, ये जो न्यूक्लियस है ना, इसको ट्रांसफर किया जाता है किसमें, एक एम्प्टी एग सेल में। एक दूसरे एनिमल का, दूसरे एनिमल का हम बोलते हैं कि एग सेल लिया जाता है। ऑब्वियस सी बात है, एग है यानी कि फीमेल गैमेट है, तो सेल तो मतलब वो भी सेल है, उसके अंदर न्यूक्लियस भी होगा, उस वाले न्यूक्लियस को हटा दिया जाता है, ठीक है। इसको हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि हमारे पास एक एनिमल वन है और दूसरा हम बोलते हैं कि एनिमल टू है। तो एनिमल वन की बॉडी से हम क्या करते हैं, एक नॉर्मल सेल निकालते हैं और उसका जो न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस को हम क्या करते हैं, सेपरेट कर देते हैं। तो एग अलग हो गया और उसका न्यूक्लियस अलग हो गया। फिर इसके बाद में जो दूसरा एनिमल है, दूसरे एनिमल का हम क्या लेते हैं, एग सेल लेते हैं और इस एग सेल का जो न्यूक्लियस है उसको हम हटा ही देते हैं, बाहर ही कर देते हैं, यानी कि जो एग सेल है ये एम्प्टी हो जाता है। अब इस खाली पड़े एग सेल में हम क्या करेंगे, पहले वाले एनिमल का जो न्यूक्लियस है ना, मतलब पहले वाले एनिमल का जो हमने नॉर्मल बॉडी सेल निकाला है, उस बॉडी सेल का जो न्यूक्लियस है वो भी हमने सेपरेट कर दिया था। तो अब ये वाला न्यूक्लियस, इसको मैं अगर दूसरे कलर से फिल करूँ तो सही रहेगा, है ना। तो ये वाला जो दूसरे एनिमल का जो बॉडी, नॉर्मल बॉडी सेल का जो न्यूक्लियस होगा, इस न्यूक्लियस को हम शिफ्ट कर देंगे कहाँ, एनिमल टू के एम्प्टी एग सेल में। एम्प्टी रहेगा, याद रखना, ठीक है। तो एग सेल लिया था दूसरे एनिमल का, उसका न्यूक्लियस हटा दिया, है ना, और एनिमल वन का जो नॉर्मल बॉडी सेल था उसके सेल में से न्यूक्लियस हमने निकाल लिया और ये न्यूक्लियस डाल दिया कहाँ, दूसरे वाले एनिमल के एम्प्टी एग सेल में, कुछ इस तरीके से। अब क्या होगा, ये जो सेल होगा ना, इसको हम नेचुरली छोड़ देंगे ग्रो करने के लिए। इस सेल में क्या होगा, बेसिकली डिवीजन होगा, डेवलपमेंट होगा, कई सारे हम बोलते हैं कि नए नए सेल्स इससे डेवलप हो जाएंगे, कई सारे नए नए सेल्स इससे डेवलप हो जाएंगे। तो जब ये अपनी एम्ब्रियो वाली स्टेज में पहुंचेगा, यानी कि एक ऐसी बॉल बन जाएगी जिसमें बहुत सारे क्या होंगे, सेल्स होंगे, तो इस एम्ब्रियोनिक स्टेज को हम क्या करेंगे, एम्ब्रियोनिक स्टेज को हम बोलेंगे कि इस एनिमल टू के बॉडी में डाल देंगे, उसके यूट्रस में जाकर के हम एम्बेड कर देंगे और छोड़ देंगे। मतलब ये जो एनिमल टू है फिर वो क्या हो जाएगा, प्रेग्नेंट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यूट्रस में जाकर के जो एम्ब्रियो है वो एम्बेड हो गया है, यानी कि एनिमल टू ने कंसीव कर लिया है और इसका मतलब क्या है कि प्रेगनेंसी हो गई है। अब इस प्रेगनेंसी को हम नेचुरली होने के लिए छोड़ देंगे। फिर इसके बाद में इस प्रेगनेंसी के बाद जो रिजल्ट निकलेगा, ठीक है, जो रिजल्ट निकलेगा यानी कि जो नया एनिमल बनेगा, ये नया एनिमल आपको क्या लगता है किससे मिलता जुलता होगा? ये एनिमल मिलता जुलता होगा इससे, एनिमल वन से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो एनिमल, हालांकि पैदा इस बच्चे को किसने किया है, एनिमल टू ने ही किया है, लेकिन आ, इस बेसिकली जो आपने एग सेल लिया था, ये जो एग सेल है इसका जो न्यूक्लियस है वो न्यूक्लियस किसका था, एनिमल वन का था। याद करो मैंने आपको अभी अभी बताया था कि ये जो एग सेल है वो कैसा है, एम्प्टी है। एम्प्टी क्यों है? क्योंकि इस एनिमल टू से जो एग सेल हमने निकाला था ना, उसका न्यूक्लियस हमने निकाल करके फेंक ही दिया था। हमने क्या किया था, एनिमल वन के नॉर्मल बॉडी सेल का न्यूक्लियस निकाला था और उसका न्यूक्लियस निकाल करके हमने इस एम्प्टी एग सेल में डाला था। तो माना कि इस बच्चे को, इस एनिमल को एनिमल टू ने ही पैदा करा है, लेकिन ये दिखने में कैसा होगा, ये किसका बच्चा होगा, ये दरअसल एनिमल वन का ही बच्चा होगा। ये दिखेगा एनिमल वन जैसा ही। क्यों दिखेगा एनिमल वन जैसा? क्योंकि इसके अंदर जो बेसिकली न्यूक्लियस था वो किसका था, एनिमल वन का ही था। एनिमल वन की बॉडी से ही न्यूक्लियस निकल करके कहाँ गया था, इस खाली पड़े हुए एग सेल में गया था। बस हमने करा क्या है कि इस एग सेल को ला करके एनिमल टू में जाकर के एम्बेड करवा दिया कि भैया ये आपका एग सेल है, थोड़ा सा हमने इसका न्यूक्लियस हटा दिया है, चेंज कर दिया है, लेकिन अब जो है नॉर्मल प्रेगनेंसी होगी आप ही के अंदर। तो यहाँ पे हमने बोला कि एक एग्जैक्ट कॉपी निकल करके आई है। कहने को तो ये क्या है, बड़े एनिमल की बात हो रही है यहाँ पे, लेकिन बड़े एनिमल में हमने क्या करा है, एसेक्सुअल reproduction करवा दिया है। कैसे करवा दिया है, तो कुछ इस तरीके से, और कुछ ऐसे ही डॉली शीप जो है प्रोड्यूस हुई थी। कब, फिफ्थ जुलाई 1996 में। तो अब थोड़ा सा हम डिटेल में पढ़ लेते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या था, ठीक है। A newly formed egg cell is allowed, अच्छा यहाँ से हम पढ़ लेते हैं। The nucleus of a normal body cell of the animal which we wish to clone is transferred into an empty egg cell whose nucleus has been removed, जिसकी न्यूक्लियस को आप रिमूव कर चुके हो। The newly formed egg cell is allowed to develop normally, उसको हम छोड़ देते हैं नॉर्मली डेवलप होने के लिए। फिर इसके बाद में an exact copy of the animal or a clone is produced. Ewe is a female sheep, ठीक है ना, यहाँ पे लिखा होगा ई डब्ल्यू ई, तो ई डब्ल्यू ई क्या होता है, इसको हम प्रोनाउंस करते हैं यू की तरह। तो ewe is a female sheep. The two Sheep which are involved in the cloning of Dolly sheep were Finn Dorset ewe and Scottish black face ewe. ठीक है, तो डॉली को बनाने के लिए, उसको उसकी cloning करवाने के लिए, मतलब उसको क्लोन तैयार करने के लिए हम बोलते हैं कि दो फीमेल शीप्स इन्वॉल्व थी। एक थी क्या, फिन डॉर्सेट, ये भी फीमेल शीप थी, और एक थी स्कॉटिश ब्लैक फेस you. तो ब्लैक फेस से ना समझ में आ रहा है कि उसका जो मुंह था वो कैसा था, ब्लैक कलर का था। और ये जो फिन डॉर्सेट थी ना, इसका फेस ब्लैक नहीं था, इसका फेस कैसा था, वाइट ही था। ठीक है, तो दो फीमेल शीप्स को यूज किया गया था, फिन डॉर्सेट और Scottish black face, black face. ठीक है, so we can also call them female female Finn Dorset sheep and female Scottish black face sheep. ठीक है, as the name suggest, the जो स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप थी उसका फेस कैसा था, ब्लैक कलर का था। चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि cloning कैसे की गई। तो normal body cell was removed from the mammary gland of a female Finn Dorset sheep which was to be cloned. अब हम कर क्या करना क्या चाह रहे थे कि जो फीमेल फिन डॉर्सेट शीप है ना, उसको हम क्लोन करवाना चाह रहे थे, यानी कि उसकी हम एकदम एग्जैक्ट कॉपी बनवाना चाह रहे थे। तो इसके लिए हमने क्या करा, उसका एक नॉर्मल बॉडी सेल उठाया। कौन सा बॉडी सेल, तो हम बोलते हैं कि मेमोरी ग्लैंड से उसका एक सेल उठाया गया। फिर इसके बाद में उस सेल को उठाने के बाद क्या किया गया, उसका न्यूक्लियस हटा दिया गया। An unfertilized egg cell was taken from a female Scottish black-faced sheep and its nucleus containing chromosomes was removed, leaving the egg cell empty, having no nucleus. अब क्या हुआ, वो जो ब्लैक फेस वाली जो शीप थी, स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप, उसको भी उठाया गया और उसका जो है ना एक अनफर्टिलाइज्ड एग सेल, फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है, हाँ, अनफर्टिलाइज्ड एग सेल उठाया गया और उसका जो न्यूक्लियस है वो हटा दिया गया। तो अपने पास क्या आ गया था, एक एम्प्टी एग सेल आ गया था। किसका एम्प्टी एग सेल आ गया था, तो स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप का। फिर इसके बाद में जो हमने फिन डॉर्सेट शीप से जो उसका मेमोरी ग्लैंड से जो नॉर्मल बॉडी सेल निकाला था, उसका जो न्यूक्लियस हमने सेपरेट किया था, वो वाला न्यूक्लियस हमने कहाँ डाला, स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप के एम्प्टी एग एग सेल में हमने डाला। क्या आप इस चीज़ को समझें? एनिमल वन एनिमल टू वाली ही बात चल रही है यहाँ पे। एनिमल वन कौन है भाई, फिन डॉर्सेट शीप है, जिसको हम क्लोन करवाना चाह रहे हैं, जिसकी हम एग्जैक्ट कॉपी बनवाना चाह रहे हैं। और एनिमल टू कौन है, एनिमल टू है स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप। तो हमने क्या करा कि फिन डॉर्सेट शीप जो है उसके मेमोरी ग्लैंड से एक बॉडी सेल निकाल लिया उसका, और उसके सेल से न्यूक्लियस हमने अपने पास रख लिया। फिर इसके बाद में जो स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप है उसका अनफर्टिलाइज्ड एग लिया, अनफर्टिलाइज्ड एग का भी जो बेसिकली न्यूक्लियस है वो हमने निकाल करके फेंक ही दिया सीधे। और जो फिन डॉर्सेट शीप का जो न्यूक्लियस है, नॉर्मल बॉडी सेल का जो न्यूक्लियस है, वो हमने कहाँ डाल दिया, स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप के एग सेल के अंदर डाल दिया।
Now in this way a new egg cell was obtained, और इस हिसाब से हम बोलते हैं कि हमारे पास एक नया एग सेल आ गया था। नया एग सेल क्यों? क्योंकि था तो वो किसका egg cell, Scottish black face sheep का, लेकिन उसके अंदर जो न्यूक्लियस था वो उसका नहीं था, वो किसका था? वो तो फिन डॉर्सेट का था। तो इस हिसाब से हम बोलते हैं कि एक नया एग सेल आ चुका है हमारे पास, जिसके पास, जिसके अंदर हम बोल रहे हैं कि न्यूक्लियस किसका है, फिन डॉर्सेट शीप की बॉडी का है, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा ये आपके पास कुछ इमेज है, इस इमेज से भी आप समझ सकते हो कि ये क्या है। बेसिकली uh, हमारे पास donor, donor cell is taken from a sheep's udder, ठीक है। तो ये बेसिकली ब्लैक फेस शीप है, स्कॉटिश वाली। फिर इसके बाद में आ, हमने क्या करा, फिर दूसरी वाली शीप भी है, ये भी फीमेल शीप है और ये भी हम बोलते हैं कि फीमेल शीप ही है। An egg cell is taken from an adult female sheep, और ये वाली कौन सी है, ये वो है आ, कौन सी, फिन डॉर्सेट वाली, ठीक है ना। तो फिन डॉर्सेट का हम बोलते हैं कि नहीं रुको, ये वाली हम बोल रहे हैं कि क्या है, a donor cell is taken from the sheep's udder. हाँ, तो ये हमारी वो है फिन डॉर्सेट है, ये फिन डॉर्सेट है, ठीक है। और ये क्या है, हमारी ब्लैक फेस वाली है, स्कॉटिश वाली ब्लैक फेस। तो हुआ क्या, इसका हमने एक्सेल ले लिया, इस वाली का हमने फिन डॉर्सेट का न्यूक्लियस ले लिया और इस एक्सेल के अंदर हमने क्या किया है, फिन डॉर्सेट का न्यूक्लियस लगा दिया है। अब हमारे पास एक नया एक्सेल आ गया है जिसके अंदर सेल जिसका है वो किसका है, ब्लैक फेस का है, और न्यूक्लियस किसका है, फिन डॉर्सेट का है। फिर इसके बाद में इसको नॉर्मली ग्रो करने के लिए छोड़ दिया। देखो एक बॉल बन के रेडी है जिसमें कि बहुत सारे सेल्स हैं, यानी कि अब ये एम्ब्रियो बन चुका है। इस एम्ब्रियो को जो है इसी वाली में black face Scottish black face sheep के अंदर हमने डाल दिया और नॉर्मल प्रेगनेंसी के लिए छोड़ दिया। जब बच्चा बाहर निकल करके आया तो देखो ये बच्चा किसका था, ये बच्चा हम बोलते हैं कि फिन डॉर्सेट जैसा ही था। भाई इसका मुंह तो काला था ना, तो बच्चे का मुंह भी काला होना चाहिए था। क्यों? क्योंकि इसी ने इसको पैदा किया, लेकिन फिर भी नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जो न्यूक्लियस था ना जाइगोट के अंदर या एक्सेल के अंदर, वो न्यूक्लियस इसका था, इसका था, फिन डॉर्सेट का था, जिसका मुंह काला नहीं था। तो ऑब्वियसली बात है जो बच्चा पैदा हुआ उसका भी मुंह काला नहीं हुआ। आई बात समझ में? चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि the new egg cell was implanted in the uterus of another female Scottish black face black face sheep, making it pregnant. After 148 days, इतने दिनों बाद this pregnant Scottish black face sheep gave birth to Dolly sheep. और 148 डेज बाद हम बोलते हैं कि pregnant Scottish black face sheep ने क्या किया, डॉली को जन्म दिया। Though Dolly sheep was given by given birth by a Scottish black face sheep, it was found to be exactly identical to the original Finn Dorset sheep from whose cell nucleus was taken. हालांकि पैदा उसने किया था ब्लैक फेस शीप ने, लेकिन वो थी किसकी ओरिजिनल कॉपी, वो फिन डॉर्सेट शीप की ही कॉपी थी। क्यों? क्योंकि उसका जो न्यूक्लियस है ना, किसका, बेसिकली uh, जो नया एक्सेल बना था उस एक्सेल में जो न्यूक्लियस आया था वो किसका था? वो तो फिन डॉर्सेट का ही था ना। और वो जो एक्सेल आया था उसी में फिर फर्दर डिवीजन हुए, उसमें हम बोलते हैं कि मल्टीप्लिकेशन हुए, तो उससे जो नए सेल्स बने उस नए सेल में भी देखो हुआ क्या, अभी अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि न्यूक्लियस इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि उसके अंदर होते हैं क्रोमोसोम्स। क्रोमोसोम्स क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि उनके अंदर होती हैं जीन्स, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं कि जो फिन डॉर्सेट शीप है उसके मुंह का कलर कैसा था? व्हाइट था। डॉली का मुंह का कलर भी कैसा था? व्हाइट कलर का था। क्यों था? क्योंकि वो जो हमने नया एक्सेल बनाया था ना उसमें जो न्यूक्लियस था वो किसका था? फिन डॉर्सेट शीप का था। और उस न्यूक्लियस में जीन क्या बोल रहा था कि जो आ, बच्चा होगा उसका जो मुंह का कलर होगा वो कैसा होगा? वाइट ही होगा। क्यों होगा वाइट? क्योंकि फिन डॉर्सेट शीप का कलर मुंह का कैसा था? उसके वाइट ही था। उसके मुंह का कलर भी हम बोलते हैं कि वाइट था। ये वाइट कलर किसने डिसाइड किया है? तो उसके अंदर जो जीन्स प्रेजेंट है उनने डिसाइड किया है। तो हमने करा क्या, इस फिन डॉर्सेट शीप का जो नॉर्मल बॉडी सेल है उसको हमने उठा लिया, उसका न्यूक्लियस हमने ले लिया, उस न्यूक्लियस के पास जो जीन्स थे वो जीन्स यही बोल रहे थे कि मुंह का कलर कैसा होगा, वाइट ही होगा। इसी न्यूक्लियस को हमने ब्लैक फेस शीप के एक्सेल के अंदर, खाली एक्सेल के अंदर हमने डाल दिया और फिर इसके बाद में उसके अंदर ही जाकर के एम्बेड कर दिया, यानी कि प्रेगनेंसी हो गई। तो जब बच्चा बाहर निकला, जो डॉली बाहर निकली, उसके अंदर जीन किसका था? उसके अंदर जीन्स हम बोलते हैं कि फिन डॉर्सेट शीप का ही था, जिसके कारण उसका मुंह का कलर भी कैसा हुआ, वाइट ही हुआ। और ना सिर्फ मुंह का कलर, ये तो बस एक छोटा सा मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, पूरी की पूरी जो डॉली है ना वो एकदम एग्जैक्ट कॉपी थी किसकी, फिन डॉर्सेट शीप की। पैदा उसको स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप ने शीप ने किया था, लेकिन वो दिखती कैसी थी, बिल्कुल फिन डॉर्सेट शीप जैसी दिखती थी। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? So Dolly was a clone of Finn Dorset sheep whose cell nucleus was used in developing it. तो डॉली क्या है? डॉली हम बोलते हैं कि फिन डॉर्सेट शीप की क्लोन थी। All the body cells of Dolly sheep contained the same set of chromosomes having exactly the same genes as the Finn Dorset sheep cells. तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि डॉली शीप के जो जितने भी बॉडी सेल्स थे उनके पास क्या था, सेम सेट ऑफ क्रोमोसोम्स थे और एग्जैक्टली वही जीन्स थी जो कि किसमें प्रेजेंट थे, फिन डॉर्सेट शीप के सेल्स में प्रेजेंट थे। So so though Dolly was given birth by Scottish black face sheep but its real mother was Finn Dorset sheep. तो पैदा तो उसने किया था ब्लैक फेस वाली ने, लेकिन असली मदर उसकी कौन थी, फिन डॉर्सेट शीप ही थी, क्योंकि जो जीन्स उसके पास थे वही के वही सारे जीन्स कहाँ आ गए थे, डॉली में आ गए थे। Dolly was a clone of Finn Dorset sheep and produced several offsprings of her own through sexual means in due course of time. और अच्छा, ऐसा नहीं है कि हमने नेचर के अगेंस्ट जाकर के एक बड़े एनिमल में एसेक्सुअल reproduction करवाया है तो जो रिजल्ट आएगा वो कैसा होगा, स्टेराइल होगा, ऐसा नहीं। जो डॉली थी वो कैसी थी, वो फर्टाइल थी और उसने आगे जाकर के अपने खुद के बच्चे दिए कैसे, सेक्सुअल reproduction से ही। So Dolly had exactly the same genetic material as her real mother, uh, Finn Dorset sheep. Dolly died in 14th Feb 2003 due to lung disease. Lung disease हो गया था 14 Feb 2003 में, जिसके कारण वो उसकी डेथ हो गई। Since Dolly the cloned sheep who was born in 1996, cows and pigs have been cloned. तो क्योंकि डॉली को हमने क्लोन करवा दिया था, फिर इसके हिसाब से हम बोलते हैं कि बाकी बड़े जानवरों पे, एनिमल, अ, काउस पे और पिग्स पे भी जो है ना cloning की प्रोसेस, अ, का एक्सपेरिमेंट किया गया। The cloning of superior cows give high yield milk, uh, has become possible now. अब आपने सोचा होगा कि भाई ये आखिर इतनी मेहनत करने की ज़रूरत पड़ ही क्या रही है कि चलो ठीक है करके देखना था कि बड़े Animals में एग्जैक्ट कॉपीज बन सकती है या नहीं बन सकती है, cloning हो सकती है कि नहीं हो सकती, वो आपने करके देख लिया एक्सपेरिमेंट के लिए। लेकिन अब उसको प्रैक्टिस करने की क्या, क्या ज़रूरत पड़ गई काउस के ऊपर? तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि जो सुपीरियर काउज होती हैं उनकी जब हम cloning कराते हैं तो विच, uh, सुपीरियर काउज मतलब क्या कि वो वाली गाय जो इनका जो मिल्क का जो प्रोडक्शन है वो कैसा होता है, ज़्यादा होता है। तो ऐसी सुपीरियर काउज की जो cloning है वो आज के टाइम पे पॉसिबल है। If a high milk yielding cow was, uh, to be mated with a bull for reproduction, then the resulting offspring cow may or may not be of high milk yielding breed because of intermixing of the genes of the parent bull and the mother cow. सीधी सी बात है, अगर हमने नॉर्मल सेक्सुअल reproduction करवाया है किसके बीच में, एक ऐसी काउ और एक ऐसे बुल के बीच में, गाय कैसी है जिसकी खुद की मिल्क यील्डिंग, अ, की जो पावर है वो कैसी है, अच्छी है, स्ट्रॉन्ग है। तो जब उसका हम सेक्सुअल reproduction करवाते हैं किसके साथ, बुल के साथ, तो जो बच्चा पैदा होगा, जो ऑफस्प्रिंग काउ होगी, ज़रूरी नहीं है कि उसकी मिल्क यील्डिंग भी क्या हो, अच्छी हो, बुरी भी हो सकती है, मतलब अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि भाई सेक्सुअल reproduction है ना, तो जीन्स की हम बोलते हैं कि इंटरमिक्सिंग हो सकती है, कुछ भी वेरिएशन पॉसिबल है। तो इस बात का कोई अश्योरेंस नहीं होता है कि जो, अ, ऑफस्प्रिंग काउ आएगी उसकी जो मिल्क यील्डिंग पावर होगी वो कैसी होगी, अच्छी ही होगी, बुरी भी हो सकती है, मीडियम लेवल की भी हो सकती है। On the other hand, a cow which is cloned from a parent cow of high milk yield will be an identical copy of the parent cow and hence give high milk yield. क्या बोला गया है कि a cow which is cloned from a parent cow of, यानी कि एक अगर हम high yielding, high milk yielding cow के अंदर क्या करवाएं, cloning करवाएं और उसका हम क्लोन बनवाएं, तो क्लोन क्योंकि क्या है, एग्जैक्ट कॉपी होता है अपने पेरेंट की, और जो जीन्स प्रेजेंट होते हैं पेरेंट में वो सभी के सभी जीन्स कहाँ आ जाते हैं, अ, बच्चे में भी आ जाते हैं, ऑफस्प्रिंग यानी कि क्लोन में भी आ जाते हैं। तो अगर हम बोलते हैं कि हमारे पास एक ऐसी गाय है जिसकी, अ, जो मिल्क यील्डिंग है वो कैसी है, अच्छी है, तो अच्छी क्यों है, क्योंकि उसके पास वो वाले जीन्स हैं। तो अगर हम उस गाय की cloning करवा दें तो जो क्लोन निकलेगा, जो गाय आएगी, उस गाय के अंदर भी क्या होंगे, वही वाले जीन्स होंगे, यानी कि वो वाली जो गाय होगी आगे जाकर के उसकी मिल्क यील्डिंग भी कैसी होगी, अच्छी होगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि एक अश्योरेंस मिल गया है कि हाँ हमने cloning करवाई है, तो cloning से जो रिजल्ट आएगा, जो बच्चा आएगा उसमें एग्जैक्टली वही वाले जीन्स होंगे जो कि पेरेंट में होंगे। तो ये क्या होगा, फायदे वाली बात हो जाएगी।
फिर एडवांटेजेस क्या हो सकते हैं cloning के, कि the technique of cloning enables us to produce exactly identical copies of domestic animals having favorable characters like high milk yield और good quality wool of the parent animal for future generations. तो सीधी सी बात है, cloning इंटेंशनल होती है, है ना, ऐसा तो नहीं कि अपने आप नेचुरली हो गई है cloning, इंटेंशनल होती है। तो इंटेंशन क्या होता है कि भाई अच्छे जो डिजायरेबल कैरेक्टर्स हैं ना वो फ्यूचर जनरेशन्स में आगे आते जाएं आते जाएं। जैसे कि आपके पास क्या है, एक भेड़ है, है ना, उसकी जो वूल की जो क्वालिटी है, यानी कि उससे निकलने वाली जो वूल है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब अगर आप उसको सेक्सुअली रिप्रोड्यूस होने के लिए छोड़ दोगे तो ज़रूरी नहीं है कि वो जो बच्चे पैदा करेगी वो उन बच्चों से जो वूल मिलेगी वो भी क्या होगी, अच्छी क्वालिटी की होगी। हो सकता है ख़राब क्वालिटी की भी मिले या मीडियम क्वालिटी की मिले। तो इसलिए हम क्या करते हैं, डिज़ायरेबल कैरेक्टर्स या हम बोलते हैं कि ट्रेट्स वाली जो डोमेस्टिक Animals जो होते हैं उनमें cloning करवाते हैं, ताकि उनसे जो बच्चे मिले उन बच्चों के पास भी एग्जैक्टली वही डिज़ायरेबल कैरेक्टर्स हों, ताकि कहीं से भी कहीं तक कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़े। फिर without the risk of losing some of the beneficial genes और introducing unwanted genes through sexual reproduction methods, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, for example a cow which gives high milk yield can be cloned to produce exactly identical cows, जो कि क्या करेंगी, जिनका हम बोलते हैं कि मिल्क यील्ड कैसा होगा, अच्छा ही होगा। A sheep which gives high yield of superior quality wool can be cloned to produce exactly identical sheep which will give which will give high yield of superior quality wool. तो मदर अच्छी क्वालिटी की वूल दे रही थी तो जो उससे बच्चा निकलेगा cloning से वो भी क्या होगा, अच्छी क्वालिटी की वूल ही देगा। सीधी सी बात है, क्योंकि जीन्स तो वही वाले आ जाएंगे ना। लेकिन हम बोलते हैं कि कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। The cloning of mammals also has some disadvantages. Many clone mammals die before birth और डाई सून आफ्टर बर्थ। तो cloning तो हमने करवा दी मैमल्स की, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जन्म देने के पहले, जन्म देने के ठीक बाद वो मर जाते हैं। Many times the clone mammals are found to be born with severe abnormalities. और जो क्लोन बनता है वो हम बोलते हैं कि कई बार ऐसा केस, ऐसे केसेस सामने आए कि जो क्लोन बना है उसमें क्या है, कई सारी सिवियर एबनॉर्मलिटीज़ हैं। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है भाई, नेचर के अगेंस्ट जाके आप कुछ करोगे तो कहीं ना कहीं आपको उसके डिसएडवांटेजेस, कुछ ना कुछ अबनॉर्मलिटीज़ आपको दिखाई देंगी ही देंगी, ठीक है। तो ये हम बोलते हैं कि cloning के कुछ डिसएडवांटेजेस हैं। एडवांटेजेस वही हैं कि अच्छे वाले जीन्स जो कि पेरेंट में है, पेरेंट जनरेशन में है, वही वाले जीन्स अगर आपको फ्यूचर जनरेशन में चाहिए हैं तो cloning जो है ना बेस्ट ऑप्शन है। और डिसएडवांटेजेस क्या है कि कुछ अबनॉर्मलिटीज़ आ जाती हैं कभी-कभी बच्चों में, या जो मैमल पेरेंट है वो जन्म के पहले या जन्म के बाद जो है ना, मतलब बच्चे के जन्म के पहले या बच्चे के जन्म के बाद कभी-कभी मर जाते हैं, ठीक है। तो ये पूरी हो गई क्या cloning की प्रोसेस। I hope सबको समझ में आई होगी। तो डॉली हम बोलते हैं कि फर्स्ट मैमल है जिसको कि क्लोन किया गया था, अ, जो कि cloning से बेसिकली प्रोड्यूस हुई थी 5 जुलाई 1996 को, ठीक है। और इसमें हम बोलते हैं कि दो फीमेल शीप्स, या आप बोल सकते हो कि दो फीमेल पेरेंट शीप इन्वॉल्व थी, एक तो फिन डॉर्सेट शीप और दूसरी स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप। जो फिन डॉर्सेट है उसका मुंह वाइट था और जो स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप है, नाम से समझ में आ रहा है कि उसका फेस कैसा था, ब्लैक कलर का था, ठीक है। हुआ क्या था कि जो फिन डॉर्सेट शीप थी उसके मेमोरी ग्लैंड से एक नॉर्मल उसका बॉडी सेल निकाला गया था, ठीक है। बॉडी सेल को निकाल करके उसका न्यूक्लियस संभाल के रख लिया गया था। फिर जो स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप है आ, उसका हम बोलते हैं कि एक अनफर्टिलाइज्ड एग सेल लिया गया था। सेल है, न्यूक्लियस तो होगा, लेकिन उसका न्यूक्लियस हटा दिया गया था, है ना। जो स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप है उसका एक अनफर्टिलाइज्ड एग सेल लेकर के उसका न्यूक्लियस हटा दिया गया था। लेकिन ये जो सेल है बिना न्यूक्लियस के तो रह नहीं पाएगा, तो न्यूक्लियस हम किसका डालते हैं, न्यूक्लियस हमने डाला फिन डॉर्सेट शीप का, है ना। उसका जो नॉर्मल बॉडी सेल था, सेल हटा दो, उसका न्यूक्लियस ले लो, और उसका न्यूक्लियस हमने क्या करा था, black face Scottish black face sheep के एग सेल में डाला था, एम्प्टी एग सेल में डाला था। फिर क्या हुआ, ये जो सेल है इसको नॉर्मली ग्रो करने के लिए छोड़ दिया था, और हम बोलते हैं कि बेसिकली नए नए सेल्स इस नए एग से जो है ना, नए एग सेल से डेवलप होने लगे। जब एम्ब्रियो बन गया, इस एम्ब्रियो को फिर हम बोलते हैं कि यही वाली स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप के अंदर एम्बेड करवा दिया। प्रेगनेंसी हुई, जो बच्चा निकला, बच्चे का नाम रखा हमने क्या, डॉली। और जो डॉली थी, कहने को तो स्कॉटिश ब्लैक फेस शीप ने इसको जन्म दिया था, लेकिन ये थी कैसी, ये एकदम एग्जैक्ट कॉपी थी किसकी, फिन डॉर्सेट शीप की। क्यों? क्योंकि इसका जो न्यूक्लियस है वही न्यूक्लियस हम बोलते हैं कि एक्सेल के अंदर डाला गया था। इसका जो एक्सेल का न्यूक्लियस था, ब्लैक फेस शीप का जो एक्सेल का जो न्यूक्लियस था वो तो हटा दिया गया था ना, तो इसके एक्सेल में इसका न्यूक्लियस डाला था, तो सारे जीन्स किसके थे, फिन डॉर्सेट के ही थे। इसलिए जो डॉली निकली उसके अंदर वो सभी के सभी कैरेक्टर्स आ गए जो कि किसके अंदर थे, फिन डॉर्सेट के अंदर थे, क्योंकि सभी के सभी जीन्स यहाँ से यहाँ पहुँच गए। तो इसे हम बोलते हैं क्या, cloning की प्रोसेस। और इस टॉपिक के साथ में ये चैप्टर होता है क्या हमारा कंप्लीट। तो I hope आज के सेशन की सभी बातें सबको समझ में आई होंगी। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में इस चैप्टर के जितने भी एक्सरसाइज क्वेश्चंस हैं उनको हम कर लेंगे सॉल्व। लेकिन तब तक आप क्या करोगे, गूगल पे जाओगे और वहाँ पे टाइप करोगे magnet brains dot com, search करोगे। जैसे सर्च करोगे तो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी, उसको जाकर के क्लिक करना। जैसे क्लिक करोगे तो आप, आपके सामने आ जाएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा होगा the Magnet Brains education platform. जब इस पेज को आप फर्दर और स्क्रॉल करोगे आपके सामने आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का एग्जाम का ऑप्शन, जहाँ पे आपके पास क्लास ट्वेल्थ से लेकर के क्लास फर्स्ट तक के होंगे सभी कोर्सेज अवेलेबल। अब सपोज आपको class 8 science देखनी है तो आप क्या करोगे, class 8 पे जाकर के क्लिक करोगे। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने खुल जाएगा class eight science video tutorial by Vibhuti Khare. अब आपको क्या करना है, मतलब अभी तक हमने जितने भी चैप्टर्स कर लिए हैं या जो अभी हम कर रहे हैं उन सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स आपको यहाँ पे होंगे अवेलेबल। सपोज आपको class 8 science का फर्स्ट चैप्टर ही देखना है, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, तो इस चैप्टर के टोटल हमारे पास यहाँ पे 14 लेक्चर्स हैं सभी के सभी। आपको ये चैप्टर शुरुआत से देखना है, आप इस पर जाके क्लिक करोगे, जैसे ही क्लिक करोगे तो इस चैप्टर का जो फर्स्ट लेक्चर है इंट्रोडक्शन वाला वो आपके सामने खुल जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप इस चैप्टर के सभी लेक्चर्स देख सकते हो, ना सिर्फ ये वाला चैप्टर बल्कि सभी चैप्टर्स, ठीक है, जो अभी तक हम कर चुके हैं या कर रहे हैं या जो हम आगे करने वाले हैं, सब कुछ यहाँ पे आप देख सकते हो।
यहाँ पे आपको फ़ायदा क्या मिलता है कि जो आपकी हमेशा कंप्लेन होती है कि मैम यूट्यूब पे आपके सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है या मिल भी रही है तो सीक्वेंस वीडियोस का ऊपर नीचे, तो हमको कंफ्यूजन हो रहा है। तो एज सच कंफ्यूजन यहाँ पे आपको नहीं होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जितने भी टॉपिक्स हैं ना वो एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज आपको मिलते हैं। प्लस यहाँ पे सभी टॉपिक्स के क्या होते हैं आपको नोट्स भी available. So do visit our official website, यही वाली magnet brains dot com. And till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.